नमस्ते और जोहार दोस्तों, आप सभी का फिर से मेरे चैनल पर स्वागत हैं। आज मैं अपने फैमिली के साथ फिर्स टाइम दे हैरिटीज फैमिली रेस्टोरी में आया हुआ हूँ। जो पुलीस लाइन के बाद यानि दुल्ब का रानपुरहाड रूट पे स्थित है। इधर से दुल्ब का काउन से आने का रास्ता है। और इधर आप रानपुरहाड जा सकते हैं। तो दोस्तों दूर से इस रेस्टोर्ण का नजारा कुछ ऐसा है। तो चलिए फिर अंदर चलके देखते हैं। यह अंदर का लुक्स कैसा है। और साथ में यहां का भोजन भी आके देखते हैं। और इसके बाद प्रिव्यू करके आपको बताते हैं। So, let's go inside! तो दोस्तों इस रेस्टोर्ण का इंटीरियर लुक्स कुछ इस प्रकार से है। बाहर देखने के लिए काच के सी से लगे हुए हैं जो आप बाहर देख सकते हैं। और यहां पर एक जोटा सा सोफा है, बैठने के लिए। यह असल में एक कैफे है। यहां पर भी बैठ के आप दाइन कर सकते हैं। फिर इनका ऊपर भी रेस्टोर्ण है। बढ़ा सा। लेकिन हम लोगों ने सोचा कि हम लोग यहीं पर बैठ के करते हैं। पर दोस्तों इनका जो इंटिरियर लूप्स है। वो बाकी जितनी भी रेस्टोर्ण जो दुनका में है। इंसे अलग है। यूनिक है। मुझे तो बहुत अच्छा लगा। आपको कैसा अलगा। अगर आप यहां पर आये हैं तो जरूर से कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट हीजिएगा। तो दोस्तों अपने फैमिली के साथ आज में यहां पर आया हुआ हूँ। और बताते हैं आपको कि इनका मैनू में क्या-क्या है। चलिए देखते हैं। तो ऐसा है इनका मैनू कार्ड। दे हैरिटेज। आपको रोल दोंगा। तो यहां पर आपको गुलेंगे। सूप के कुछ आइटम्स। और अपरटाइजर्स के आइटम्स। अब देख सकते हैं। और मेन कोर्स जो नॉनवेच है। फिर मृटन स्पेशल। सीफूद स्पेशल। वाव। मैं दुमका में देख रहा हूं। दाल दिब से, बिर्यानी और राइस, फिर इंडियन डोस तियारी, चैनीज में कोर्स, इंडियन कुजीन और चैनीज कुजीन यहां पर अवेलेबल है। राइस नूडल्स, फिर सलात के कुछ आइटम्स। फिर आप देख सकते हैं डीजर्ट, फिर मॉटन्स। और यह रहा अप्रेंस। तो देख सकते हैं दोस्तों, उपर का इंडियर लुक्स है। जो कुछ ऐसा दिकाए देता है। यहां पर बीटिफल लाइट्स लगे हुए हैं और इनका इस लाइट्स के वजए से यह अंदर का जो लुक्स है वह बहुत ही सुन्दर और यूलीग दिखा जाए है। चली ओडर दे दिया गया है और साथ ने यहां पर आ भी गया है। तो यह है चली प्राउन। देखने में तो बहुत बढ़िया लग रहा है। चली आट बेस्पटर के भी देखते हैं इसके बाद बताते हैं। तो यह रहा हम लोग का ब्लू पैरडाइस। और यह है वर्जिन गुजीटो। इसके पीने के बाद बहुत रिफ्रेशिंग महसूस होता है। तो लेट स्टार्ट। तो वेच फ्राइट राइस पहा चुका है। आप देख सकते हैं जो बाद यह काफी ज्यादा क्वांटिटी है एक व्यक्षी के लिए। तो हम लोगों ने सर्फ दो ही ओर्डर की देखते हैं। अगर आप ज्यादा खाने वाले हैं तो फिर इखी बहुत आपके लिए काफी होगा। वेच प्राइट राइस देखने में को बहुत खुछूरत थी। और लजीज दिखाए दे रहा है। वो यह रहा मेरा प्रेड ले ग्रेश फ्राइट राइस और चिली मंचूरिया। और चिकन मंचूरिया। चलिए इसे खाके भी लेखते हैं। तो दोस्तों जो भी हमने अभी तक खाया है। वो बहुत ही स्वादिश्ट और बहुत टेस्टी था। उसका कोई जवाब नहीं। और साथ में यह हम लोगों ने मताया है। Sizzling Brownie with Ice Cream जो dessert है। सुन्दर लिखाई दे रहा है। वो यह सुनम है। यह सुनम है। यह सुनम है। सुनम है। सुनम है। तो चलिए टेस्ट करके भी देखा जाए। बहुत टेस्ट है। बहुत टेस्ट है। तो दोस्तों खाना पीना खता सब हो गया। और सब कुछ बहुत बढ़िया था। तो यह है आपका एक रिव्यू कार्ड जहां आपको रिव्यू करने हैं। आपको कैसा लगा। आपका नाम, आपका नमबर, आपका इमेल, इस दीट और बहुत यहां भरना है। सारी प्रक्रियाब खत्म हो चुके हैं तो हमारे बीच में आपको आ चुका है बिल, आपको बिल पेमेंट करता है। कुछ इस तरह से सजाके लाया जाता है। तो दोस्तो, सब कुछ बहुत बढ़िया था इस रेस्टरॉण का खाना और इस रेस्टरॉण के लोग, यहां के स्टाफ भी बहुत ही मिलनसार लोग हैं। तो कैसा लगा आपको? कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा। तो दोस्तो, अभी हम लोग निकलते हैं। खाने पिने का सारा चीस हो गया है। हम लोग को तो बहुत अच्छा लगा इस रेस्टरॉण का खाना। अगर आप लोग दुमका से हैं और दुमका से देख रहे हैं। तो जरूर से आप अपने फैमिली के साथ यहां पर आ सकते हैं। और साथ में अगर आप लोग पहले ही, पहले भी यहां पर आ चुके हैं, तो जरूर से आप बताएं। तो दोस्तो अभी हम लोग निकल रहे हैं यहां से। दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा अगर आपको सच में पूट अच्छा लगा तो जरूर से लाइक पॉमेंट और शेर करना ना भुलिएगा थाज तैंक यू पो वाच इंग बाइ बाइ वाइ